Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? I hope खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, आज का जो टॉपिक है वो है third party situation. तो आज हम third party situation को भी देखेंगे और ये देखने की कोशिश करेंगे कि third party situation में क्या चल रहा है। ओके डियर, थोड़ा सा वीडियो बड़ा हो सकता है, आपको करना है पूरा फोकस अपने पार्टनर के ऊपर। डियर, ये एक जनरल कलेक्टिव timeless reading है, जितना रेजोनेट करे उतना रख लीजिए, बाकी को स्किप कर दीजिए। ओके डियर, जरूरी नहीं कि सबसे रेजोनेट करे और हो सकता है सबसे रेजोनेट कर भी जाए। ओके डियर, पूरी तरह से timeless है, जब भी आपके सामने आती है कुछ ना कुछ गाइडेंस, कुछ ना कुछ हेल्प जरूर मिलेगा। ओके डियर, जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत thank you दिल से। चलिए, ये लास्ट शफलिंग है, आपको करना है अपने पार्टनर के ऊपर फोकस, ताकि मुझे आपकी एनर्जी पूरी करेक्ट मिल सके। डियर, मैं आप लोगों के मैसेज पढ़ती हूँ और जो भी आप मैसेज में लिखते हैं, जो भी आप मैसेज में बोलते हैं तो वो मैं देखती भी हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं इग्नोर करती हूँ, ठीक है डियर। और अगर आपको कोई व्हाट्सएप पे कह रहा है कि व्हाट्सएप पे आइए, डिस्क्रिप्शन के अलावा मैं अपना नंबर कहीं नहीं देती हूँ। वैसे मैंने अपना नंबर कहीं भी नहीं दिया है डियर, मैं आपको बता दूं, अगर मैं दूंगी भी तो डिस्क्रिप्शन में ही दूंगी, लेकिन कोई अनजान व्यक्ति आप लोगों को गुमराह कर रहा है, कहीं ना कहीं वो आपसे कह रहा है कि व्हाट्सएप पे आइए, कॉल कीजिए, है ना, तो वो कोई फ्रॉड है डियर, वो मैं नहीं हूँ, मैं आपको पहले ही बता दूं, नहीं तो आप लोग कोई गलती कर दें किसी तरह से, तो उसके लिए मैं आपको पहले ही बता देती हूँ कि वो मेरा नंबर नहीं है। अगर आपको वो इंसान बार बार परेशान करता है या बोलता है व्हाट्सएप पे आओ, तो आप उस इंसान से डील कर लीजिए और उस इंसान को बताइए कि आप फ्रॉड हो, है ना। आपका फर्ज है कि आप उनसे बोलें कि भाई तुम फ्रॉड हो, क्यों बार बार ये ऐसे मैसेज करते हो। काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि मैडम आपका नंबर है तो आप जवाब नहीं देते हो। अ, मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज आया था कि आप जवाब नहीं देते हो, व्हाट्सएप पे आने को बोलते हो, तो वो नंबर मेरा नहीं है भाई, जब मैं हूँ ही नहीं तो मैं आपको कैसे आ, कोई जवाब दे सकती हूँ, कैसे मैसेज कर सकती हूँ, आप बताइए ना। मैंने कहीं अपना नंबर नहीं दिया है डियर, ठीक है। तो चलिए, अब यहाँ पर जो आपने देखा कार्ड्स निकल चुके हैं डियर, और बॉटम की एनर्जी देख लीजिए, टेम्परेंस है, हाई प्रीस्टेस है, तो दोनों ही मेजर अरकाना के कार्ड्स हैं डियर। और यहाँ पर साइन आप देख लीजिए, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस है, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस है, एरीज, लियो, सैजिटेरियस है। तो ऑलमोस्ट हमारे पास में सारे साइन आए हैं डियर। देखिए, ये third party जो है ना, क्या बोलूं मैं इस third party को, मेरे चैनल पर सबसे टॉप में चल रहा है third party daily update. आपको पता है ना ये चीज कि मेरी third party की जो रीडिंग होती है वो हंड्रेड परसेंट कुछ ना कुछ लोगों को गाइडेंस मिलता है, कुछ ना कुछ रेजोनेट कर जाता है और बहुत ज़्यादा पसंद किया जा रहा है इस वीडियोस को। तो डियर, ये जो third party है ना, इस third party से मेरा बहुत ऐसा रिश्ता है कि उस third party की रीडिंग करने में मुझे बहुत मज़ा आता है। मैं देखना चाहती हूँ कि ये third party जो है इसका हाल क्या होता है, इस third party की situation क्या है। देखिए, ये जो third party है ना, कहीं ना कहीं ये पैसों की बहुत दीवानी है, बहुत ज़्यादा इस third party को पैसा चाहिए। आपने देखा होगा कि ये third party जो है किसी ना किसी तरह से अगर आपके partner से अटैच है या आपके partner की ज़िंदगी में आई है तो डियर यहाँ पर पैसों को लेकर कुछ आ, चलता रहता है इस third party के दिल में, दिमाग में कहीं ना कहीं, क्योंकि इस third party को पैसा चाहिए। सबसे ज़्यादा नीड्स किसी चीज़ की है तो वो है पैसा, रुपया, और ज़्यादा से ज़्यादा उसे प्रॉपर्टी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस तरह का दिख रहा है। बहुत कम जो होगी third party फिजिकली इन्वॉल्व होएगी, बाकी ज़्यादातर जो आपके partner के साथ में इन्वॉल्व है, चाहे वो एक्स हो, चाहे वो गर्लफ्रेंड हो, चाहे वो फैमिली हो, तो डियर मैं आपको बता दूं वो सिर्फ पैसे की दीवानी है। इसीलिए आपके partner को वहां पर बांध के रखा गया है, आपके partner को वहां अटैच करके रखा गया है। ये third party जो है ना, third party को पैसे के आगे किसी और चीज का कोई चीज समझ ही नहीं आती है। मतलब उसे पैसे से इतनी मोहब्बत है कि पैसे के अलावा उसे कोई और चीज अपनी जिंदगी में दिखती ही नहीं है, किसी और को वो पसंद ही नहीं कर सकती है डियर। third party जो है ना, वो जाने क्या समझती है अपने आप को, पता नहीं क्यों इसको ऐसा लगता है कि ये बहुत ज़्यादा अपने आप को एक तरह से बोला जाए तो खुद को किंग समझती है। आप देख पा रहे हैं कि कार्ड्स बता रहे हैं ये अपने आप में इतना ज़्यादा इसको घमंड समझ लीजिए, ईगो है या कुछ है ऐसा इसके अंदर, खुद को पता नहीं क्या समझती है ये third party. Third party जो है ना, अगर कोई और खूबसूरत दिख जाए या फिर हो सकता है कि आ, आप मेरे व्यूअर्स आप बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखते हैं, तो ये third party जो है ज्वेलस हो जाती है। कहीं ना कहीं इस third party को दूसरों की खूबसूरती जो है वो कहीं देखी नहीं जाती है, दूसरों की स्टेबिलिटी नहीं देखी जाती है, दूसरों को तरक्की करते देख इस third party को बहुत ज़्यादा ज्वेलसी होती है। तो ये third party जो है ना, पैसों के साथ साथ ज्वेलसी से भी भरी हुई है डियर। ये बहुत ज़्यादा जलती है, इसके अंदर इतनी जलन है कि ये किसी को भी अपने से अच्छा नहीं देख सकती है। इसकी ये बहुत गंदी आदत है कि ये अपने से आगे किसी को नहीं देख सकती, भले इसकी शक्ल सूरत ना हो, भले ये कैसे भी दिखती हो, पर डियर अपने आप को किंग की तरह देखने की इसकी बहुत गंदी आदत है। वो चीज़ यहाँ पर दिख रही है। अगर आप या आपका आपके साम आपके partner जो हैं कभी इस third party के सामने आपकी कभी तारीफ कर दें तो ये मन ही मन बहुत ज़्यादा ज्वेलस हो जाती है ये third party. इसको ऐसा लगता है कि भाई दुनिया में सिर्फ मैं हूँ, मेरे अलावा कोई और हो ही नहीं सकता इतना सुंदर, या मेरे से अच्छा कोई नहीं हो सकता, भले ही आपके हिसाब से ये third party बिल्कुल थर्ड क्लास क्यों ना हो, ठीक है। लेकिन इस third party की सोच ऐसी है कि third party is the better. तो यहाँ पर third party जो है अपने आप को बेटर मानती है, कहीं ना कहीं उसको ऐसा लगता है कि वो बहुत खूबसूरत है, बहुत अच्छी है, इसीलिए तो आपका partner जो है कहीं ना कहीं उसकी तरफ अट्रैक्ट होता है, उसकी तरफ आ रहा है। उसको नहीं पता कि आपके partner जो हैं कहीं ना कहीं नीड के पीछे फिजिकली तौर पर या फिर अपने मेंटल स्ट्रेस के कारण इस third party से अटैच हुए हैं कुछ लोगों के पार्टनर, तो ये चीजें यहाँ पर है। पर इस third party को ये सच्चाई जो है इससे अनजान है ये third party, अपने आप को खूबसूरत मान रही है डियर यहाँ पर ये third party. देखिए किंग की तरह रहना बहुत पसंद है, अपने आप को सजना संवरना और हमेशा सेल्फ लव करना, अपने आप पर ध्यान देना, इस third party की बहुत आदत है। मुझे ऐसा फील हो रहा है, एनर्जी ऐसी फील हो रही है कि third party जो है अपने आप को सजने संवारने में ज़्यादा ध्यान देती है डियर, और अपनी खूबसूरती को लेकर इसको बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है ये। और ये भी दिख रहा है कि ये जो third party है ना, इसने अपने जासूस पाल रखे हैं। हो सकता है कि इस third party के लाइफ में कुछ ऐसे जासूस हैं, कुछ ऐसे लोग इन्वॉल्व हैं जो इसको पल पल की खबर ला के देते हैं कि आपके लाइफ में क्या चल रहा है, आपके पार्टनर की लाइफ में क्या चल रहा है, आपका पार्टनर जो है तो कर रहा है काम तो क्यों कर रहा है, क्या उसका वे है, और ये भी जानने को बेकरार रहते हैं। अगर नहीं भी कर रहे हैं आप लोग कुछ तो क्यों नहीं कर रहे हैं भाई, इतना शांत क्यों बैठे हैं, क्या कोई प्लानिंग चल रही है। तो ये जो भी third party है ना, इसके दिमाग में बस यही फितूर चलता रहता है जानने के लिए कि भाई आप कर क्या रहे हो, आपका पार्टनर जो है वो कर क्या रहा है। तो ये बहुत बेचैन रहती है डियर आप दोनों की जिंदगी के बारे में पता लगाने के लिए। इसलिए मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि ये स्पाई भी करती है कहीं ना कहीं। इसकी नज़र जो है ना आपके पार्टनर के ऊपर और आपके ऊपर बहुत ज़्यादा रहती है डियर। भले ही ये कितनी भी बिजी क्यों ना हो, आप यकीन मानिए कि ये कितनी भी बिजी क्यों ना हो, पर डियर ये टाइम निकाल ही लेती है आप लोगों की जासूसी करने के लिए। इसने इतना यानी आप लोगों पे निगरानी बना रखी है कि आपके हर एक एक पल की खबर इस third party को मिल जाती है। देखिए ये third party है ना, किसी तरह का डिसीजन लेना चाहती है। ऐसा लग रहा है कि third party किसी डिसीजन को लेके बहुत ज्यादा हैरान परेशान है डियर। इस third party के लाइफ में ऐसी कोई situation आई है जिसके लिए इसे डिसीजन लेना है, इसे फास्ट डिसीजन लेना है। परेशान हो चुकी है, किसी ऐसे situation में फंस गई है जहां इसे समझ नहीं आ रहा है इसे करना क्या है। तो डियर ये अभी डिसीजन को लेके बहुत ज़्यादा परेशान है। ऊपर से आप इनकी लाइफ में आपके आप, आप जो है अपने पार्टनर का साथ नहीं छोड़ रहे हैं, इससे ये third party परेशान है। ऊपर से आपके पार्टनर जो है उनकी एनर्जी थोड़ी बहुत चेंज हो रही है, उससे परेशान है, मतलब परेशानियों से घिर गई है ये third party. और इसको इतनी ज़्यादा बेचैनी, इतनी परेशानी हो रही है कि ये सोचने समझने के बीच में नहीं है, ये दो राहें में फंसी हुई है। आप देखिए इसके दो राहें ऐसी हो गई हैं। दो राहें का मतलब होता है इंसान जो है दो राहों पर चलना चाहता है, कभी उसका मन कहता है तो इधर चले जाऊं, कभी मन कहता है उधर चले जाऊं। तो डियर यहाँ पर फंस चुकी है ये third party, ऐसे दो राहें में फंसती हुई दिख रही है डियर। और इसकी नज़र दोनों पर है डियर। परेशान तो है, पर बताइए जरा, खुद की परेशानियों से सुलझ नहीं पा रही हैं, खुद की परेशानियों से इनको किसी तरह की सॉल्यूशन मिल नहीं पा रही है, फिर भी इनकी नज़र जो है आपके ऊपर है, आपके पार्टनर के ऊपर है। तो सोचिए कितनी शातिर होंगी, कितना इनका माइंड गेम होगा। थी था पे ध्यान नहीं देना है डियर, जैसा मुझे सूटेबल लगेगा मैं उस हिसाब से बोलूँगी, आपको थी था पे ध्यान नहीं देना है। आपका पार्टनर अगर थी है तो आप थी ले लीजिए, आपका पार्टनर अगर था है तो आप उस हिसाब से ले लीजिए। ओके डियर, तो यहाँ पर ये चीज भी नजर आ रही है कि ये जो third party है तिरछी निगाहों से आप लोगों पर नजर रखी हुई है, स्पाई कर रही है, कहीं ना कहीं स्टॉक कर रही है और ये आप लोगों की हर एक एक्टिविटी को बहुत ही बखूबी जानने की कोशिश कर रही है कि आपके लाइफ में हो क्या रहा है, किस सिचुएशन से आप गुजर रहे हैं, आपका क्या मोमेंट है, आप अपने पार्टनर को लेके क्या फील कर रहे हैं, या आपका पार्टनर जो है, जो उनकी खलबली मची हुई है, जो पार्टनर जो है आपका वो आजकल थोड़ा सा चेंज चेंज दिख रहा है, जो बिहेवियर उनका चेंज है, वो third party जानना चाहती है कि इसकी वजह क्या है, इस सब वजह की जड़ कौन है। तो ये third party को कहीं ना कहीं आप पर शक हो रहा है और डियर इसीलिए ये third party आपको स्पाई कर रही है। third party आपकी हर एक एक्टिविटी पर नजर रखी हुई है, वो आपके पार्टनर को इस तरह से स्पाई कर रही है कि अगर आपके पार्टनर कहीं आ, कुछ करते हैं तो वो देख ले। डियर यहाँ पर ऐसा भी दिख रहा है कि third party बोलती है कि आपके पार्टनर आपको गलत समझे, कुछ ना कुछ ऐसा मैनिपुलेशन यहाँ पर दिख रहा है इस third party की तरफ से। ये third party की जो आदत है ना मैनिपुलेट करने वाली, तो वो आदत मुझे यहाँ पर दिख रही है, आपके पार्टनर को किसी तरह से मैनिपुलेट करती हुई दिख रही है, क्योंकि वो चाहती है कि आपके पार्टनर जो है आपको छोड़ दें। काफी टाइम से ये ट्राई कर रही है छोड़ दे छोड़ दे छोड़ दे, पर डियर ये हो नहीं पा रहा है, क्योंकि यहाँ ऐसा लग रहा है कि third party जो है ना बहुत प्रयास कर चुकी है, इतना प्रयास कर चुकी है आपको और आपके पार्टनर को हटाने के लिए, लेकिन डियर यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि आप जो है, मेरे व्यूअर्स जो हैं, कहीं ना कहीं आप किसी तरह की प्रेयर कर रहे हैं, किसी तरह की आ, प्रार्थना यूनिवर्स से कर रहे हैं, डिवाइन से कर रहे हैं, आप ये ऊपर वाले से ऐसे दुआ कर रहे हैं कि आपका पार्टनर जो है आपकी ज़िंदगी में वापस आ जाए। तो यहाँ पर जो आपके पार्टनर की जो एनर्जीज चेंज हो रही है, जो उनकी एनर्जी में उतार चढ़ाव आ रहा है, ये कहीं ना कहीं आपकी प्रेयर का ही नतीजा है। और काफ़ी लोगों के लिए मैं ये कहूँगी कि स्टार का कार्ड यही बता रहा है कि अगर आपकी कोई विश है तो वो हंड्रेड परसेंट पूरी होने वाली है। इस वीडियो को देखते देखते अगर आपके दिल में कोई विश आई थी तो वो बहुत जल्द आपकी विश जो है पूरी होने वाली है डियर। इस third party का नामो निशान आपकी ज़िंदगी से मिटने वाला है। ये third party भले ही अपने आप को बड़ी ही खूबसूरत समझने की कोशिश करती हो, बड़ी ही चालाक समझने की कोशिश करती हो, लेकिन डियर ज़्यादा देर तक ये चालाकियाँ, ये समझदारियाँ नहीं टिकने वाली है, क्योंकि यहाँ कुछ ऐसे कार्ड्स भी हैं जो ये बता रहे हैं कि ये third party को जाना ही पड़ेगा। इस third party का जो नेक्स्ट, अ, मूव होगा वो यही दिख रहा है कि ये third party को अपना सामान पैक करना पड़ेगा और आपकी और आपके पार्टनर की ज़िंदगी से इसे जाने को रेडी होना ही पड़ेगा। ये third party के जो इरादे हैं ना कि आपका पार्टनर आपको छोड़ दे, आपके पार्टनर जो है आपसे नफरत करे, आपके पार्टनर की नज़रों में आपको बुरा बताने की ये कोशिश कर रही है, बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट करती हुई दिख रही है डियर। ये third party बहुत झूठ बोल रही है आपको लेकर, ये third party झूठ बोल रही है। और डियर मैं आपको ये बता दूं कि इसका झूठ जो है कहीं ना कहीं आपके पार्टनर की नज़रों के सामने है, पर डियर आपके पार्टनर बोलना नहीं चाहते हैं क्योंकि शायद आपके पार्टनर के सामने सबूत नहीं है, है ना, उनके हाथ में कोई सबूत नहीं है, अभी वो किसी एक्शन की तलाश में है। आपके पार्टनर की बात करी जाए ना तो आपके पार्टनर किसी एक्शन की तलाश में है, वो चाहते हैं कि एक, एक ऐसा मोमेंट third party की तरफ से हो और ये पार्टनर जो है एक्शन ले लें। तो वो चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है। third party को ऐसा भी लगता है कि कहीं कोई एक्शन अगर आप ले लेते हैं तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है, आपका पार्टनर तो आपका ही है डियर, ये third party पर उसका, अ, third party का उस पर कोई हक नहीं है। तो यहाँ पर इस third party का मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके एक्शन से भी इसे डर लग रहा है। third party को कहीं ना कहीं देखिए ये जो third party है ना आपके पार्टनर से पता है किस तरह से बात करती है, कहीं की बात को कहीं ले जाती है। हो सकता है कि आपके पार्टनर अगर आपकी तारीफ कर दें या आपकी किसी तरह से, अ, एक तरह से बोलते हैं ना कि अप्रिशिएट कर रहे हैं आपको, तो यहाँ पर ये third party उस बात को ना लेते हुए इस तरह से आपके पार्टनर के सामने प्रेजेंट करने लगती है, इस तरह से दिखाने लगती है जैसे कि आपसे बुरा कोई होगा ही नहीं। मतलब आप में कमियां निकालना, आप में बुराई निकालना, ये third party की आदत है। third party कभी किसी की तारीफ नहीं सुन सकती है। ये जो भी third party है वो बिल्कुल आपके पार्टनर के मुंह से आपकी तारीफ तो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सकती है, ना ही आपकी खूबसूरती को लेके, ना ही आपकी समझदारी को लेके, ना ही आपके प्यार को लेके। हाँ, यहाँ पर ये बात क्लियर है कि आपके पार्टनर ने आपकी बात तो third party से की है, ठीक है। क्यों की है? क्योंकि आपके पार्टनर ने आपके केयर को third party को बताया कि आप उनकी ज़िंदगी में थे तो आप उनकी कितनी केयर करते थे, आप उनकी ज़िंदगी में थे तो आप उन्हें कितनी रिस्पेक्ट देते थे, आपके साथ में भले ही उन्होंने कैसा भी बिहेव क्यों ना किया हो, लेकिन आपने उनका साथ कभी नहीं छोड़ा था। छोड़ के आए हैं तो सिर्फ आपके पार्टनर छोड़ के आए हैं। तो यहाँ पर ये बातें जो है third party को छुरी की तरह लग रही है। third party को ऐसा लगता है कोई सोर्स जो है उनके हार्ट में चुभो रहा है। तो ये third party जो है ना बहुत ज़्यादा परेशान दिख रही है इन बातों से लेकर, और इसको डर है कि कहीं आपने एक्शन ले लिया तो सारा खेल बिगड़ जाएगा इस third party का। तो आपके एक्शन से डरती है डियर ये third party.
देखिए, एक तरफ आप हैं और एक तरफ आपके पार्टनर हैं, दोनों से परेशान है डियर ये third party. ये third party को रिलैक्स की जरूरत है, पर इसको सुकून चैन कहाँ से मिलेगा आप बताइए ना। ये क्या कर रही है third party? Third party जो है पैसे की लालची है, बहुत ज्यादा लालच के कारण ही जुड़ी हुई थी डियर ये कहीं ना कहीं आपके पार्टनर से, है ना। एक तरफ तो आप इनको ऐसा लग रहा है इस third party को आप इनकी जिंदगी की सबसे बड़ी रुकावट है, आपको रुकावट मानती है क्योंकि आपके, आपके रहते आपके पार्टनर जो है कोई डिसीजन नहीं दे रहे हैं, कोई कमिटमेंट नहीं दे रहे हैं, इस third party को बीच में लटका के रखा है। दूसरी बात ये लग रही है कि आपके पार्टनर की जिंदगी में ये जो third party है ना, उसको आपके पार्टनर से बहुत सारी उम्मीदें थी, बहुत सारे, अ, उम्मीद करके ये बैठी हुई थी। और डियर यहाँ पर इसको ऐसा भी लग रहा है कि आपके रहते रहते ये पार्टनर जो है इस third party की कोई उम्मीद पूरी नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसी बात का इसे डर है और उसी डर में जी रही है ये third party. अपने लालच के कारण जुड़ी थी डियर ये third party, और इसे मनी चाहिए, पैसा चाहिए, इसे आपके पार्टनर से बहुत कुछ चाहिए। अब ये पैसा जो है ना कहीं ना कहीं खत्म हो रहा है। आप देख लीजिए कार्ड क्या बता रहे हैं, आपके पार्टनर की जिंदगी में पैसों का एक सैलाब आ गया है। कैसा सैलाब आ गया है? ये नहीं कि पैसा खूब आने लगा है, यहाँ पर फाइनेंशियल इशू हो गया है। डियर मेरी आवाज थोड़ी सी लग रही है, अगर थोड़ा सा वॉइस वो लगे तो प्लीज। यहाँ पर सबसे पहले तो ये दिख रहा है कम आ रही है, काफी लोग कह रहे थे वॉइस कम आ रही है मैडम, तो जितना हो सकता है उतना तेज तो मैं बोल ही रही हूँ, फिर भी आप लोग देख लीजिएगा कि ये पैसे की जो प्रॉब्लम आ रही है ना वो बहुत ज़्यादा आ रही है। और आपके पार्टनर का रुपया पैसा ख़त्म हो गया तो भाई third party के सांसें जो है ना ऊपर नीचे हो रही है, उसका लेवल बिगड़ रहा है, उसका बीपी बिगड़ रहा है, उसको ऐसा लग रहा है कि भाई, अ, इस पार्टनर के पास में अगर पैसा ख़त्म हो गया तो मेरा खर्चा कौन उठाएगा, मुझे पैसे कौन देगा। तो ये जो भी third party है ना, इस पैसे के खत्म होते होते इस third party के सांसें खत्म होने लगती है। तो ये third party की नीड है पैसा, third party की जरूरत है पैसा, third party की जान है पैसा। कहीं ना कहीं ये third party जो है ना इस पैसे के पीछे ही आपके पार्टनर से इतनी ज्यादा अटैच है, इतना अगर आपका पार्टनर, काफी लोग बोलते हैं बहुत रूड बिहेव वाला पार्टनर है, तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपका पार्टनर रूड बिहेव का है, अगर आपके पार्टनर के अंदर ईगो है, फ्लर्टिंग नेचर का है, किसी एक का होके भी नहीं रह सकता ना, तो ये third party क्यों सहन कर रही है? third party को क्या चाहिए? third party को नहीं चाहिए आपका पार्टनर शार्टनर, उसको कोई प्यार व्यार नहीं है, कोई लव वव नहीं है, उसको चाहिए पैसा, उसको चाहिए लव। किस चीज का लव? पैसे का लव। तो यहाँ पर पैसे की दीवानी है ये third party, पैसे की चाहत है इस third party को। आपके पार्टनर से कुछ भी नहीं चाहिए, बस आपका पार्टनर उसे पैसा देता रहे। ये third party बिंदास आपके पार्टनर के साथ घूमने फिरने को तैयार है, इंजॉय करने को तैयार है। देखिए ना अभी की सिचुएशन देखिए ना, जैसे ही पैसों में उतार चढ़ाव आया कि third party के सांसें ऊपर नीचे होने लगी, जैसे ही पैसा डिस्टर्ब हुआ तो यहाँ पर क्या चला, third party को पीछे की तरफ मुड़ के देखना पड़ रहा है। third party को अभी से चिंता हो रही है अपने फ्यूचर की, इसीलिए वो क्या कर रही है, बैलेंस बनाने की कोशिश कर रही है। किस चीज का बैलेंस बना रही है भाई? वो ना रिश्ते का बैलेंस बना रही है, ना आपके पार्टनर का बैलेंस बना रही है, वो बैलेंस बना रही है मनी का, फाइनेंस का। जो भी बचा कुचा रकम है उसको अपने खाते में ट्रांसफर कर लो, अपने पास रख लो, ताकि आपके पार्टनर के पास अगर कल को पैसा ना हो, कोई प्रॉब्लम हो, तो ये third party भूखी तो नहीं रहेगी, third party के खर्चे तो नहीं रुकेंगे, third party का ब्यूटी पार्लर का खर्चा तो नहीं रुकेगा। तो ये सारी चीजें यहाँ पर दिख रही है। third party का हो सकता है स्मोकिंग वगैरह की आदत हो, ये third party अगर लड़का है तो इसका गुटखा खर्चा का जो पैसा है वो नहीं रुकेगा। तो यहाँ पर इस third party की बहुत सारी डिमांड है, उसके लिए ये बैलेंस बनाने की कोशिश कर रही है। उस बैलेंस के जरिए ये आपके पार्टनर की बची कुची रकम जो है, बची कुची प्रॉपर्टी जो है, वो अपने हाथों में लेने के लिए बेकरार हो रही है। और इसको लग रहा है कि भाई अगर मैंने अभी डिसीजन नहीं लिया फ्यूचर को लेकर तो मेरी लाइफ जो है ना वो खराब हो जाएगी। तो यहाँ पर ये बहुत हैरान परेशान दिख रही है डियर, ये third party बहुत दुख पहुंचा है इस third party को आपके पार्टनर के बिजनेस को लॉस में देखते हुए। ठीक है, अगर इस जगह पर आप होते तो आप अपने पार्टनर को सपोर्ट करते, आप होते तो आप अपने पार्टनर की मदद करते कि उसके बुरे वक्त में आप साथ देते। तो यहाँ पर आपके पार्टनर को थोड़ा सा माइंड में लग भी रहा है कि ये third party जो है कहीं ना कहीं इनके पैसे से जुड़ी थी, इनके रुपए से जुड़ी थी, इनकी जरूरत से जुड़ी हुई थी। तो वो चीज यहाँ पर दिख रही है डियर। अगर आपका पार्टनर बिल्कुल उसके पास पैसा नहीं था, ठीक है, काफी लोग बोलते हैं कि मेरे पार्टनर के पास पैसा नहीं है बिल्कुल, वो तो खुद ही आ, मेरे पैसों पे जी रहे थे। तो डियर यहाँ पर मैं बता दूं कि ये third party के पास में हो सकता है किसी तरह का कोई पैसा हो, किसी नीड के पीछे आपके पार्टनर गए हो, तो यहाँ पर जरूरत किसी की भी हो सकती है। हो सकता है आपके पार्टनर के पास पैसा हो, हो सकता है third party के पास पैसा हो, पर दोनों के बीच में जो जरूरतें हैं ना वो नीड है, एक दूसरे की जरूरत को पूरा करने वाली नीड थी जिसको आपके पार्टनर पूरा कर रहे थे, जिसको third party पूरा कर रही थी। इसीलिए इन दोनों के बीच में यहाँ पर जो जुड़ाव हुआ है ना, जो एक दूसरे को समझा गया है, जो एक दूसरे को अपना पार्टनर माना था इन लोगों ने। और काफी लोगों के लिए मैं बता दूं कि शादी तक की बात पहुंच चुकी थी, शादी को लेके रिलेशन को आगे बढ़ाने की बात पहुंच चुकी थी, लेकिन जब बीच में ही नैया डगमगाने लगी तो third party के भी कदम पीछे हो गए और आपके पार्टनर के भी कदम पीछे हो गए कि भैया मैं आगे बढ़ रहा हूं तो मेरे पास तो फ्यूचर के हिसाब से कुछ प्लानिंग ही नहीं है, इस third party के पास तो कुछ बचा ही नहीं है, तो मैं करूंगा तो क्या करूंगा। और यही बात third party की भी निकल रही है कि third party को भी ऐसा ही फील हो रहा है कि भैया आपके पार्टनर के पास में तो अब कुछ बचा नहीं है, तो आगे का फ्यूचर प्लानिंग कैसी होगी। तो यहाँ पर दोनों ही दो राहे पर खड़े हो गए हैं डियर, और दोनों का रास्ता यही दिख रहा है मुझे।
देखिए third party का आपके पार्टनर के साथ में इशू चल रहा है। किस तरह का इशू चल रहा है? अंडरस्टैंडिंग का इशू चल रहा है, समझौता दोनों के बीच में नहीं है, चेंज हो गए हैं आपके पार्टनर, पहले से जो उनका बिहेवियर है वो चेंज हुआ है। हो सकता है कि आपके पार्टनर पहले इस third party के हर हाँ में हाँ मिलाते थे, third party अगर इनको बोल देती थी शॉपिंग करने जाना है तो शॉपिंग करने जाना है, अगर third party बोलती थी कि भाई ऐसा करना है तो ये यहाँ तक कि इनके हर एक आ, मदद किया करते थे। अगर third party ने कह दिया कि सामान उठा लीजिए तो वो सामान, मतलब एक तरह से third party के गुलाम बन गए थे आपके पार्टनर कहीं ना कहीं। लेकिन अब इनमें चेंज आया है, जैसा जैसा चेंज दिख रहा है ये चेंज जो है दोनों की जिंदगी को दो राहे पर ले आया है, दो अलग अलग रास्तों पर ले आया है जहां पर एक दूसरे की तरफ कोई रास्ता नहीं जा रहा है। एक आपके पार्टनर का रास्ता जो है वो अलग दिशा में जा रहा है, third party का रास्ता जो है वो अलग दिशा में जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर सेवन ऑफ कप्स आ चुका है। सेवन ऑफ कप्स यही बता रहा है कि ये दोनों, ये कार्ड जो है कहीं ना कहीं ऑप्शन की तरफ बताते हैं। और जब किसी की जिंदगी में कोई बुरा वक्त आ जाता है ना, या ऐसी situation आ जाती है तो उसे ऑप्शन बहुत नजर आते हैं। वो सोचता है कि भाई मैं उसके पास चला जाऊं या इसके पास चला जाऊं, मेरी जरूरतें पूरी हो जाएगी, वही मेरे अच्छे बुरे का सहारा बनेगा। तो यही situation यहाँ पर होती हुई दिख रही है third party और आपके पार्टनर के बीच में। आपके पार्टनर जो है ना third party की बातों में आ नहीं रहे हैं, लेकिन खिलाफ भी नहीं है। मैं ये भी बोलूं कि खिलाफ भी नहीं है, क्योंकि उनको ये पता है कि ये third party जो है एक नंबर की धोखेबाज है, झूठी है और बातें छुपाती है। वो अच्छे से जानते हैं आपके पार्टनर की ये third party जो है एक ऐसी situation है जिसका सामना करना बहुत मुश्किल है। तो आपके पार्टनर जो है ना थोड़ा सा सतर्क होके काम लेंगे। देखिए आपके पार्टनर ये भी सोच रहे हैं करे तो क्या करे, इसकी चाल इसी पर भारी पड़ रही है। कहीं ना कहीं ये third party ने जो चालें चली थी ना, वो चालें इसी third party के ऊपर भारी पड़ रही है। सब किया करा जो इसने किया था, जो ब्लैक एनर्जी थी, जो डार्क एनर्जी थी, जो नेगेटिव एनर्जी थी, जो स्पेल वर्क इसने किया था ना, वो सब हटता हुआ दिख रहा है। उसमें इसे हार मिल रही है कहीं ना कहीं। तो ये क्यों मिल रही है हार? क्योंकि डियर आपका मैनिफेस्टेशन, आपकी प्रेयर, आपकी यूनिवर्स से प्रार्थना जो है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर इस पार्टनर और third party के बीच में एक ऐसी दरार बना रही है, एक ऐसा मुकाम बना रही है कि ये third party और आपके पार्टनर के बीच में जो रिश्ता था ना वो टूटने वाला है। वो रिश्ते की जो एंडिंग होने वाली है। आप काफी टाइम से वीडियो देख रहे हैं तो आपने यही चीज देखी होगी कि एंडिंग ही हो रही है हर situation में। यहाँ पर कोई ऐसा जुड़ाव या कोई डार्क एनर्जी का यूज़ नहीं हो रहा है। आपने देखा जितनी वीडियो मैंने बनाई है अभी तक कि उसमें सिर्फ एंडिंग ही निकली है और डियर ये बहुत जल्द होने वाला है। हो सकता है नए साल के साथ साथ आपकी नई शुरुआत हो सकती है जीवन की। अगर आपका एक्स जो है वो आपकी ज़िंदगी में आना होगा तो आ जाएगा, नहीं तो नई शुरुआत के साथ आपकी लाइफ शुरू होने वाली है। आप ये भी ले लीजिए कि नया जीवन साथी आपकी लाइफ में आने वाला है। ठीक है डियर, इस third party की जो सोच है ना, ये इसकी सोच को आप समझिए कि इसने जो किया कराया था वो सब कुछ हटता दिख रहा है। तो इसके माइंड में क्या चल रहा है वापस से कि इसकी ये चीज़ें जो हैं वो वर्क क्यों नहीं कर रही है। जब पहले वर्क करती थी, जब उसके जरिए ही इसने आपके पार्टनर के दिल पर राज किया था, तो ये सारी चीज़ें, ये इसका मैनिपुलेशन, जो इसका चालबाजी है, जो जालसाजी है, वो वर्क क्यों नहीं कर रही है। तो इस पर थोड़ा सा इसका ध्यान जाता हुआ दिख रहा है। और डियर ये भटक रही है यही इन लोगों के बीच में, आ, कभी डार्क एनर्जी वाले के पास, कभी स्पेल वर्क के पास। तो इसका दिमाग जो है ना वो एक तरह से मैं कहूँ तो खराब हो चुका है, क्योंकि इसकी सोच जो है वो कहीं ना कहीं खराब हो गई है। हाँ, और डियर ये काफ़ी चल रहा है, ये तो चीज़ आप समझ ही रहे हैं कि डार्क एनर्जीज का यूज़ तो इसने बहुत किया था और इस डार्क एनर्जी के यूज़ के थ्रू ही आपके पार्टनर की एनर्जी को चेंज किया था। और इसको डर लग रहा है कि इसका काम हो क्यों नहीं रहा है, ऐसा क्या है। तो डियर इसका मालूम है शक कहाँ जाता है, आपके ऊपर। इसको ऐसा लग रहा है कि आप कहीं कुछ तो कर रहे हैं, आप कहीं कुछ तो ऐसी situation बनाए बैठे हैं कि ये पा-, जो पार्टनर है इस third party के चंगुल से निकलता दिख रहा है। तो यहाँ पर third party जो है ना, इसका दिमाग वहीं जाकर ठहर गया। कहाँ पर जाकर ठहर गया, जिसके बल पर ये आपसे लड़ने चली थी, जिसके बल पर ये आपके पार्टनर को जीतने चली थी डार्क एनर्जी के लिए। ठीक है, तो ये जिस भी तरह की नेगेटिव एनर्जी, डार्क एनर्जी का यूज कर रही थी ना, वो इसकी जिंदगी को बर्बाद कर रही है। एक समय होता है, एक लिमिट होती है हर चीज की। वो चीज क्या होती है, जो जितनी भी डार्क एनर्जीज होती है, काफी लोग बोलते हैं कि है ये डार्क एनर्जी मेरे पार्टनर के ऊपर है और जो भी है जिस भी situation से है डियर, तो मैं आपको क्लियर कर दूं, आप लोग बोलते हैं कि रेमेडी नहीं बताते हो, तो डियर बहुत जल्द मैं रेमेडी लेके आऊंगी इस डार्क एनर्जीज पे। लेकिन आपको पहले मैं क्लियर कर दूं कि अगर डार्क एनर्जीज है तो डियर वो डार्क एनर्जीज जो है, नेगेटिव एनर्जीज जो है, ब्लैक एनर्जीज जो है, वो उसका एक समय सीमा होती है हर चीज की। आज आपके ऊपर वो वर्क कर गई है, लेकिन कुछ समय सीमा बाद जब उसका समय पूरा होगा ना, तो वो चीज पलट के वापस उसी इंसान के पास चली जाती है, वही इंसान के पास में जिसने आपकी तरफ वो नेगेटिव एनर्जी सेंड करी थी। चाहे वो नेगेटिव एनर्जी जिस भी वे में उसने सेंड करी थी, जिस भी नियत से आपके ऊपर वो नेगेटिव एनर्जी उसने सेंड करी थी, वो सारी चीजें उसके पास पलट के जाती ही जाती है। इसीलिए यहाँ पर हमेशा यही बोला जाता है कि डार्क एनर्जीज का यूज से बचना चाहिए जितना हो सकता है। हाँ, ये है कि अपना प्रोटेक्शन करना अलग बात है, लेकिन किसी का, किसी को हर्ट करना, किसी को तकलीफ देना वो गलत है। हाँ, आपको अगर किसी ने डार्क एनर्जीज का शिकार बनाया है तो आप प्रोटेक्ट करें अपने आप को, आप अपने आप को हील कर सकते हैं, लेकिन किसी का बुरा करने का हमको कोई हक नहीं है, क्योंकि यूनिवर्स जो है, डिवाइन जो है, वो कहता है कि कहीं ना कहीं अगर आप किसी पर डार्क एनर्जी सेंड करते हैं तो वो डार्क एनर्जीज हमारे पास में एक समय के बाद खुद लौट के आ जाती है। हाँ, आप प्रोटेक्ट करें अपने आप को किसी भी तरह से, किसी भी रेमेडी के थ्रू आप अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। आपको अगर ऐसा फील होता है कि आपके ऊपर किसी ने डार्क एनर्जीज की है तो आप अपना प्रोटेक्शन लें डियर। और जिस इंसान ने आपके ऊपर किया है, आपके लाइफ के ऊपर किया है, वो एनर्जीज जो है बहुत जल्द रिलीज हो जाती है और उस इंसान तक वापस पहुंच जाती है, उसको उसका Karma मिल जाएगा। जिस भी तरह से उसने आपको परेशान किया है वो सारी चीजें उसके सामने खुद आ जाएगी। अगर आपकी जॉब बार बार छुड़ा देता है, आपके बिजनेस को वो बार बार बंद कर देता है, आपके लवर्स और आपके बीच में वो लड़ाई लड़ाता है, तो ये छोटी छोटी सी चीजें बाद में इतना बड़ा आपके पास तो एक परसेंट रहेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो आपके पास सेंड की गई है नेगेटिव एनर्जी, लेकिन आपके पास रहते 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 उस डार्क एनर्जी का जो रूप होगा वो टेन परसेंट बढ़ जाएगा और वो टेन परसेंट बढ़ के उस इंसान की तरफ जब वो रूट करेगा ना, जब मुड़ेगा ना, तो वो उस इंसान को दस गुना रफ्तार से जाके हर्ट करेगा। और डियर आप सोच नहीं सकते कि उस इंसान की situation क्या होगी, ठीक है। तो इसके ऊपर मैं रेमेडी लाऊंगी डियर, बहुत जल्द लाने की कोशिश करूंगी। ओके, यहाँ पर ये दिख रहा है कि जिस भी डार्क एनर्जी का इसने यूज किया था ना, वो काम नहीं कर रही है, तो ये हो रही है पागल। इसकी पागल एनर्जी के कारण ये बेकार के काम कर रही है डियर। ये third party, third party का मन कहीं नहीं लग रहा है डियर, और ये देख रही है, बस क्या कर पा रही है, देख रही है। अब हालात जब खराब हो जाते हैं तो इंसान देख ही सकता है, कुछ कर नहीं सकता। तो यहाँ पर ये third party जो है ना, इस situation में देख रही है कि बेहतर क्या हो सकता है, क्या इस third party के लिए बेहतर होगा, क्या आपके partner की प्रॉपर्टी को समेट ले वो बेहतर होगा, क्या ये किसी तरह से आपके partner को छोड़ दे, उसकी जिंदगी से निकल जाए वो बेहतर होगा। मतलब अपनी बेहतरीन जिंदगी के बारे में सोच रही है, फ्यूचर के बारे में सोच रही है डियर ये third party. इसे ये नहीं दिख रहा कि आपके partner जो है किस situation से डील कर रहे हैं, आपके partner जो है आप देखिए उनको फाइनेंस की प्रॉब्लम आई है और यहाँ पर ये third party भागने के बारे में सोच रही है, बचा कुचा फाइनेंस लेने के बारे में सोच रही है, मूव ऑन करने के बारे में सोच रही है, पैसे को बचाने के बारे में सोच रही है। लेकिन आपका partner जो है यहाँ पर बर्डन फील कर रहा है, उसको ऐसे situation का सामना करना पड़ रहा है। हो सकता है कि इसके सर पर बहुत ज़्यादा कर्जदारों का कर्जा हो, हो सकता है कि आपके partner ने इस third party के लिए कुछ डिमांड पूरी करने के लिए कुछ पैसा रुपया उधार लिया हो। पर डियर बर्डन तो आपके partner के कंधों पर आया है, ये third party के ऊपर तो कोई बर्डन नहीं आया। third party तो यहाँ पर भी अपने आप को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रही है, यहाँ पर भी third party जो है कहीं ना कहीं चीजों को सेव करने की कोशिश कर रही है। कोशिश कर रही है कि किसी भी तरह से बस ये third party जो है अपने रास्ते के जो रुकावटें हैं उसको दूर करती चली जाए और आगे बढ़ती जाए। third party पता है क्या सोच रही है? यहाँ पर है टू ऑफ सोर्ड्स। ये टू ऑफ सोर्ड्स ये भी बता रहा है कि ये third party चाह रही है किस रास्ते को चुने, है ना। ये third party के दिल में ये चल रहा है कि आपके पार्टनर वाले रास्ते को चुने या इसकी लाइफ में देखिए ना ऑप्शन आ रहा है, ऑप्शन का कार्ड है तो कोई ऑप्शन, मैंने कहा ना कि कोई ऑप्शन की तरफ मूव करने के बारे में सोच सकती है। अगर ये third party ऐसी बातें सोच रही है कि आपके पार्टनर को चुने या आगे के फ्यूचर को चुने जहां पर उसे कुछ अच्छा मिल सकता है, हो सकता है इस third party को कोई और बंदा मिल गया हो या बंदी मिल गई हो जहां पर उसके पास खूब रुपया पैसा हो, तो ये आपके पार्टनर को छोड़ दे। पर डियर मैं आपको बता दूं कि ये आपके लिए तो गुड न्यूज है, लेकिन आपके पार्टनर के दिल के तो टुकड़े टुकड़े होने वाले हैं, क्योंकि प्यार करने की सजा जो है इनको अच्छी खासी मिलने वाली है। आपके साथ में जो इन्होंने खिलवाड़ किया था उसका भी इनको अच्छा सिला मिला है। और डियर सोच समझ कर ये प्लानिंग कर रही है। अब तो प्लानिंग सोच समझ के करेगी ये कि ऐसा कोई बंदा मिल जाए जो इसका रुपया पैसा खर्चा पानी बढ़िया तरीके से दे दे, इसके ऊपर खूब पैसे लुटा दे। ये ऐसे पर्सन की तलाश में निकल चुकी है या निकलने की तलाश कर रही है डियर आपके पार्टनर से, ठीक है। कुछ अच्छा होने का वेट कर रही है ये third party डियर। और बात करी जाए आपके पार्टनर की, तो अभी आपके पार्टनर क्या कर रहे हैं? आपके पार्टनर भी प्लानिंग कर रहे हैं। किस तरह की प्लानिंग कर रहे हैं? अभी आपके पार्टनर इस third party से निकलने की प्लानिंग कर रहे हैं। उनके माइंड में ये चल रहा है कि ये third party जो है जितना इनको लूट सकती थी, जितना इनका फायदा उठा सकती थी, इस third party ने उठा लिया है डियर, और अब इनको निकलना पड़ेगा, नहीं तो ये बर्बाद हो जाएंगे। आपके पार्टनर जो है ना बर्बाद हो सकते हैं इस third party की जिंदगी से, third party की लाइफ के कारण। तो डियर ये उसे अपनी जिंदगी से आउट करना चाहते हैं, कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में से हटाना चाहते हैं, third party से ब्रेकअप करना चाहते हैं आपके पार्टनर। जो ब्रेकअप ये करना चाहते हैं वो ब्रेकअप इस तरह का ब्रेकअप होगा कि यहाँ पर डियर लाइट चली गई है, ओके चलिए देखते हैं। और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर सबसे पहले जो चीज़ दिख रही है कि अगर आपके पार्टनर इस third party से मूव ऑन करेंगे ना, ब्रेकअप करना चाहेंगे ना, तो ये इससे बताएंगे नहीं। क्यों? क्योंकि इन्हें पता है कि ये third party जो है ना बहुत ज़्यादा बुरी चीज़ों के पीछे पड़ी रहती है, बुरी चीज़ें करती रहती है। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर के सामने कोई ऐसी situation आई थी को तब इनको आभास हो गया था कि ये third party जो है ना, ये third party कुछ ऐसी विद्याओं का यूज करती है जिससे आपके पार्टनर को इन पर शक हो गया था, और तब से लेकर अभी तक आपके पार्टनर इन पर निगरानी रख रहे थे। और डियर ये जानते हैं अच्छे से कि ये नुकसान पहुंचा सकती है आपको, आपके पार्टनर को, आपके घर वालों को। तो डियर यहाँ पर ये आपके पार्टनर इस बात को समझते हुए इस third party से बड़ी चालाकी से निकलने की कोशिश करेंगे ताकि third party को भी हर्ट ना हो और डियर उसको पता भी ना चले।
पर डियर आपके पार्टनर जो है ना अपने किए पर पछता रहे हैं, बहुत ज़्यादा पछता रहे हैं कि क्यों मेरे नसीब में ये third party आई, क्यों मैंने ऐसा किया, कौन सी घड़ी थी, कौन सी मनुष्य घड़ी थी जब मैंने इस third party से आ, मिलने का सोचा था, कौन सी ऐसी situation थी, काश मैं उस समय मिला ही ना होता तो आज मेरे जीवन में ये third party ना आती, ये third party situation ना होती और मेरे हालात इतने मुश्किल में ना होते। अब ये रिश्ता मजाक बन गया है आपके पार्टनर के लिए। अब ये रिश्ता जो है कहीं ना कहीं उनको एक मजाक लग रहा है, कुछ ज्यादा ही हो गया है डियर। अब आपके पार्टनर की जग हसाई हो रही है, आपके पार्टनर को लोग बाग बुरा बोल रहे हैं कहीं ना कहीं कि ये गुलाम बन गया है, ये एक तरह से अपनी बीवी को छोड़ दिया है, या इस तरह से कुछ भी ताने मारते हैं ना, जैसे दुनिया इनके अपने ही इनको ताने मार रहे हैं, तो कुछ ना कुछ third party के साथ में जब से इन्वॉल्व हुए हैं इनको ताने ही सुनने को मिल रहे हैं। third party के साथ ये बहुत हदें पार कर गए हैं, बहुत सारी हदें पार कर दी है डियर। मैं कहूँ तो इस हद में ये पार्टनर ने कई कई तरह से बोला जाए तो मजाक मजाक में ये इस situation में पहुंच गए कि इन्होंने उस third party को वो मुकाम दे दिया, वो जगह दे दी जो उनको देनी नहीं थी। तरीके से बोला जाए तो अलीगल तरीके से इन्होंने उस third party के साथ में रिश्ता बनाया है, जो रिश्ता पूरी तरह से गलत था। मजाक मजाक में बच्चे भी कर डाले, मजाक मजाक में जीवन का एक तरह से अंत कर डाला आपके पार्टनर ने। तो इतनी बड़ी गलती इन्होंने कर डाली है डियर। मुझे यहाँ पर ये चीज दिख रही है कि ये मजाक इनको बहुत भारी पड़ गया। ये मजाक से जो इन्होंने situation में ले लिया था ना कि अरे चलो एक एंजॉयमेंट है, तो ये एंजॉय इनको बहुत भारी पड़ गया है डियर। आपके पार्टनर सोच रहे हैं कि ये रिश्ता third party की वजह से टूटा है, आपके पार्टनर को ऐसा रियलाइज हो रहा है। पर डियर आपके पार्टनर तो गए, क्योंकि third party के साथ इतना आगे बढ़ गए हैं कि पीछे पलटने नहीं देगी ये third party. अब आप इन्हें अपनाना नहीं चाहेंगे। मैं तो बता रही हूँ कि इन्होंने मजाक मजाक में जो हदें पार कर ली, जो भी third party के साथ चले गए, जो भी situation करी है ना, उसको आप अपनाना नहीं चाहेंगे डियर, क्योंकि यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि अब जो आपके पार्टनर है ना वो कहीं ना कहीं इस third party से परेशान तो हुए हैं, पर सबक भी मिला है इनको, सबक भी मिला है। कुछ लोगों के पार्टनर की तो आंखें खुल गई है डियर, कुछ लोगों के पार्टनर जो है ना उनकी तो आंखें खुल गई है और third party के कर्मों के कारण अब आपके पार्टनर को ऐसा लग रहा है कि ये third party उनका फायदा उठा रही है। अब ये पार्टनर और third party जो है ना उनका मुझे ऐसा लग रहा है कि रिश्ता जो है पूरी तरह से खराब हो चुका है। अब ये पार्टनर और third party का जो रिश्ता है ना पूरी तरह से खराब हो गया, सबक सीखने को मिल गया है।
देखिए, आपकी बात करी जाए तो आप जो है मेरे व्यूवर्स, आप अब हिम्मत के साथ, आप अब हिम्मत के साथ फैसला लेंगे डियर। एक तूफान तो आएगा, चाहे आपके लाइफ में आए चाहे आपके पार्टनर की लाइफ में आए, पर डियर यहाँ पर तूफान की जरूरत तो है, क्योंकि ये तूफान अब नहीं रुक पाएगा, क्योंकि आपके पार्टनर ने सीरियस ले लिया था इस third party को, और डियर मजाक मजाक में इन्होंने जो काम किया ना, अब इनको सीरियस लेना पड़ रहा है, ठीक है ना, क्योंकि इनको बहुत भारी पड़ गया है ये रिलेशन, बहुत भारी नुकसान भी इनको झेलना पड़ रहा है। देखिए, आप में से ऐसा लग रहा है कि ये third party जो है ना, इसका रिश्ता टूट जाएगा, बहुत जल्द टूटेगा। आपके पार्टनर अगर इस third party में इन्वॉल्व थे तो टूट तो जाएगा, और ये पार्टनर जो है बहुत बुरी तरह से रोने वाले हैं, बहुत बुरी तरह से हर्ट होने वाले हैं। ये पार्टनर जो है आपके फेवर में आएँगे। मैं यही चीज तो बोलती हूँ कि ये जब दिल टूटता है तब फेवर की बात आती है, जब दिल टूटता है तब समझ में आती है कि भाई मेरे लिए कोई है, मेरा कोई अपना है। जब खुशी रहती है तब समझ में नहीं आता कि मेरा कोई अपना है, मेरा कोई चाहने वाला है जिसको मैं लव करता हूँ, ऐसा तब समझ में नहीं आता। जब दिल टूटता है, दिल के टुकड़े होते हैं, तब हमें समझ में आती है कि भाई आ, क्या है सच्चाई, क्या नहीं है। देखिए, ये आपको समझेंगे, बैलेंस बनाएँगे। आपके पार्टनर की बात करूं मैं तो, लेकिन यहाँ जो हो रहा है ना वो आपकी प्रेयर का ही असर है। मैंने बार बार यही कहा है कि आपकी प्रेयर ही है जो आपके पार्टनर के ऊपर ये जो चीजें हो रही है ना, और जो उनको बचाया जा रहा है ये सड़ी हुई third party से जो बचा के ला रहे हैं, तो यहाँ पर ये सब के पीछे आपकी प्रेयर ही है डियर, जो आपके पार्टनर को आज तक बचाती आई है। देखिए, इस third party के बीच में और आपके पार्टनर के बीच में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा भी चल रहा है, बहुत ज़्यादा सिचुएशन ख़राब हो रही है। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर जो हैं वो कहीं और दिशा में जा रहे हैं और third party भी कोई और दिशा में जा रही है, ठीक है। आप आजकल बहुत ज़्यादा मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं डियर। हो सकता है आप किसी तरह का मैनिफेस्टेशन वर्क कर रहे हैं, या फिर आपके प्रेयर में इतनी ताकत है कि ये जो भी तरह की third party है ना वो हट जा रही है ज़िंदगी से, एक तरह से आपकी ज़िंदगी से जा रही है। आपकी प्रेयर कहीं ना कहीं यूनिवर्स ने, डिवाइन ने कबूल कर ली है। ओके डियर, पावरफुल प्रेयर थी डियर आपकी, बहुत रो रो के, बहुत प्यार से, बहुत दिल से आपने यूनिवर्स से, डिवाइन से मांगा था और यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि वो आपकी प्रेयर जो है स्वीकार कर ली गई है यूनिवर्स के यहाँ। आपकी जो भी हाजिरी आपने लगाई है ना, वो कहीं ना कहीं लग चुकी है डियर। जो भी आपकी अरदास थी, जो भी आपकी हाजिरी थी, वो वहाँ पे कबूल कर ली गई है यूनिवर्स के यहाँ, डिवाइन के यहाँ, और आपको उसका फल देखने को जरूर मिलेगा। भले ही आप इस इंसान को अपनाएं या नहीं अपनाएं, ये आपका डिसीजन है, पर डियर ये तो चीज़ है कि आप उसका Karma उसको जो मिल रहा है, जो उसके साथ में हो रहा है, वो आप बहुत जल्द देखने वाले हो, ठीक है। और इस third party से निकलेंगे डियर, इस काली शक्तियों से निकलेंगे आपके पार्टनर। सबसे पहले तो इनके ऊपर की जो काली शक्तियां हैं, जो काली एनर्जी है, वो सब रिलीज होने वाली है। और ये सब क्यों होगा? क्योंकि आपकी दुआओं का असर है, ठीक है। आपके पार्टनर की गलतियां मैं आपको बताती हूँ कि इस पार्टनर ने आपके साथ में क्या-क्या गलत किया था। और डियर सॉरी, मैं इमेजेस नहीं निकाल पाई थी, अ, पहले वाले वीडियो में, तो अभी मैं निकाल दूंगी भाई, नहीं तो आप लोग बहुत गुस्सा करते हैं कि दीदी इमेजेस क्यों नहीं निकाले थे, तो सॉरी सॉरी उसके लिए कान पकड़ती हूँ, सॉरी डियर, ठीक है। आपके पार्टनर की गलतियां देख लीजिए, खुद गलती करते हैं और गलत करके जाएंगे और कभी गलती अपनी नहीं मानेंगे डियर। ये आपके पार्टनर की गलती है। ऊपर से आपको ब्लेम करना है ना, उल्टा सीधा बोलना, इधर उधर खुद जाते रहेंगे और आपको गलत बताते रहेंगे, चोरी खुद करेंगे, बहुत कुछ आपसे छुपाएंगे, आपको गलत कहेंगे। इस पार्टनर ने आपके पीछे पीछे बहुत कुछ किया है, बहुत कुछ ऐसी situation क्रिएट करी है, जब आपको पता चली तो आपका दिल टूटा है ना। लालची इंसान है डियर आपका पार्टनर, कहीं ना कहीं पैसों के पीछे भागना, खूबसूरती के भा-, पीछे भागना, फ्लर्ट करना है ना, दूसरों से चैटिंग करना, ये आपके पार्टनर की बखूबी आदतें रही हैं डियर। दूसरों को हमेशा अच्छा मानना और खूबसूरत लगती है उनको, दूसरों की चीज़ें बहुत खूबसूरत लगती है और अपनी चीज़ को हमेशा इग्नोर करना, अपनी चीज़ के पीछे नहीं भागना, चाहे वो कितनी भी खूबसूरत क्यों ना हो, कभी तारीफ नहीं करेंगे, ठीक है। आपने इनकी हर एक गलती को माफ़ किया है, आपने इनको बहुत प्यार किया है, यहाँ तक कि third party से, अ, एक तरह से बोला जाए तो परेशान होने पर भी आपने इन्हें माफ़ किया था, लेकिन ये पार्टनर नहीं सुधरने वाले थे डियर, ये चीज़ मुझे दिख रही है। और जो third party ने इनके ऊपर जो बातें करती थी, जो चीज़ें बोलती थी, वो तक आपको पता थी, फिर भी आप इन बातों को इग्नोर किया करते थे कि चलिए एक ना एक दिन सही हो जाएगा। ये situation यहाँ पर मुझे कुछ लोगों के लिए दिख रही है और आपके पार्टनर के बारे में कुछ बताया मैंने, तो वो देख लीजिएगा। देखिए ऐसा लग रहा है कि third party के साथ में अगर आपका पार्टनर गया है, चाहे मैरिड हो अनमैरिड हो, ठीक है, परिवार वालों का बड़ा हाथ रहा है डियर। परिवार वाले तो इतने ज्यादा रहे हैं कि कोई बोल ही नहीं सकता है।
आपके पार्टनर की आदत रही है दूसरों के पैसों पैसों पर ऐश करने वाली या फिर अपना पैसा बहुत खर्च करने वाली, ये दोनों आदतें उनके अंदर हो सकती है कि कोई भी बात किसी से रेजोनेट हो सकती है डियर। दोस्तों में पार्टी करना, फिजूल खर्च करना, गलत संगत में पड़ना, ये आपके पार्टनर की आदत है, ठीक है डियर। तो यहाँ पर तो third party Ka Hal आपने देख ही लिया है कि क्या हो रहा है, आपके partner का हाल क्या हो रहा है। मजाक मजाक में इन लोगों ने इतना बड़ा फैसला ले लिया और डियर ये मजाक बहुत भारी पड़ने वाला है आपके पार्टनर और third party को। ओके डियर, तो इमेजेस निकाल लेते हैं। मैं भूल गई थी, फिर भी मैं निकाल लेती हूँ। भूलते भूलते मुझे याद आया कि भाई मैंने अभी कहा था कि मैं इमेजेस निकालूंगी और फिर मैं कैसे भूल सकती हूँ, मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स को मैं झूठ नहीं बोल सकती हूँ। तो डियर यहाँ पर कुछ नेम निकला है, आप देख लीजिए। हो सकता है कि आपके नेम के इमेजेस हो, आपके पार्टनर के नेम के इमेजेस हो, और आप लोग इतने बेकरार होते हैं ये देखने के लिए कि यहाँ पर उनका नाम आया है या नहीं, क्योंकि आप चाहते हो कि उन्हें Karma मिले, उसने जैसा किया है वैसा भरे, उस इंसान ने जो आपको तकलीफ दी है ना, जो दर्द दिया है, आपके इतने प्यारे से लव को ठुकरा के ये पार्टनर जो है चला गया था आपकी ज़िंदगी से, तो आप में से काफ़ी लोग बेकरार रहते हैं कि उसका नाम यहाँ निकल जाए तो मैं देख लूँ कि उस इंसान को Karma मिलेगा या नहीं मिलेगा, उस इंसान की क्या situation होने वाली है। तो डियर यहाँ पर तो आप देख लीजिए जो जो अल्फ़ाबेट्स आए हैं, हो सकता है आपका हो, आपके पार्टनर का नेम हो। ओके, यहाँ पर कुछ आई भी है, I for पता नहीं कौन है, <laughs> बताइएगा। ओके, एच से भी है, एच फॉर हेमंत हो सकता है, एच फॉर हेमा हो सकती है। ओके डियर, यहाँ पर ए है, टी है और यहाँ वी भी है। ओके, चलिए हम यहाँ रख, यहाँ ले लेते हैं। ओके, यहाँ पर कुछ नंबर है, कुछ खास नंबर हो सकते हैं। फाइव नंबर आपको बहुत ज़्यादा दिख रहा है आजकल, four number, three number, two number और डियर ये है एट नंबर। ठीक है, five four three two one कहाँ चला गया आप देख लीजिए, इमेजेस आपको दिख रहे होंगे डियर और नंबर्स भी आपको दिख रहे हैं। मैं थोड़ा सा आपकी तरफ कर देती हूँ, five four three two eight. Okay, देख लीजिए, हो सकता है आपके पार्टनर का नेम हो, आपका नेम हो। ओके डियर, I hope आप लोगों को reading पसंद आई होगी। और डियर भर भर के लाइक दिया करो, मुझे third party पे लाइक बहुत चाहिए डियर। आप लोगों के कहने पे ही मैं ये third party situation, third party daily update लाती हूँ। आपने देखा होगा मेरे चैनल पे। इसके अलावा कोई और वीडियो बनाने में मुझे इंटरेस्ट नहीं है। हाँ, मेरा दूसरा चैनल है, आप उसे फॉलो कीजिए, नंबर वन को, उस पर मैं ज़रूर बनाती हूँ लव शव की कोई वीडियोज़, कभी दिल करता है तो। ओके डियर, सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत thank you दिल से।